तो क्या महंगाई से चीन बिलबिला रहा है? क्या आर्थिक मोर्चे पर ड्रैगन बेदम हो गया है? क्या चीन अपनी आर्थिक धीमी गति से परेशान है? दुनिया के सबसे गरीब देशों में शुमार रहा चीन अब दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन चुका है। लेकिन मौजूदा दौर में चीन में महंगाई चरम पर है। कम से कम आंकड़े तो यही बयां कर रहे हैं और आंकड़े कभी झूठ नहीं बोलते। दरअसल चीन में महंगाई की दर पिछले 8 साल के उच्चतम स्तर पर पहुंच गई है। यहाँ के उपभोक्ता मूल्य सूचकांक यानी सीपीआई अक्टूबर में सबसे ज्यादा तेजी से बढ़ा है। खुदरा महंगाई दर को मापने के प्रमुख स्रोत के रूप में सीपीआई पिछले महीने 3.8 रहा। जाहिर है कि चीन में सब कुछ ठीक नहीं है। चीन सरकार इस कोशिश में भी लगी है कि देश में महंगाई के चलते असंतोष न फैले। चीन के नेशनल ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स के मुताबिक देश में सितंबर में महंगाई दर 3% थी, जो अक्टूबर में 3.8 पर पहुंचकर 2012 के बाद सबसे ज्यादा रही। गौरतलब है कि चीन की महंगाई दर में इतनी बड़ी तेजी पोर्क की कीमतों में अचानक आए उछाल की वजह से हुई है। हालांकि चीन की महंगाई दर में इस बड़ी तेजी का एक कारण अमेरिका और चीन के बीच चल रहा trade war भी माना जा रहा है।